Welcome to math Axis. तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज 9.3 के क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 3 में हमें दिया है कि in an AP with usual notation given a equal to 5, d equal to 3 and a n equal to 50, तो फाइंड एन एंड एस एन। यानी हमें जो पहला क्वेश्चन दे रखा है क्वेश्चन नंबर 3 का, उसमें हमें बताया जा रहा है कि इस गिवन ap में जो हमारा फर्स्ट टर्म है, यानी कि जो हमारा ए एन है, जो हमारा फर्स्ट टर्म है ए है, वो हमें दे रखा है 5 और डी दे रखा है हमें 3 और ए एन हमें गिवन है कितना 50। हमसे पूछा गया है कि एन की वैल्यू क्या होगी एंड एस एन क्या होगा, जो 3 का पार्ट 1 है। तो देखिए अगर अगर आप ये जो 3 में आपको टोटल 5 क्वेश्चंस दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर 3 में टोटल 5 पार्ट आपको गिवन है। अगर आप इन 5 पार्ट्स को अच्छे से समझ के सॉल्व कर लेंगे तो आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए हमें यहाँ जो क्वेश्चन दिया है ये वाला, इस क्वेश्चन नंबर 3 में पहले तो हम इसी को डिस्कस कर लें अच्छे से ताकि कोई प्रॉब्लम ना रह जाए सॉल्व करने में। तो यहाँ हमें दे रखा है ये ए दिया है A five D three A N fifty, N find करना और एस एन फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो हमारे पास ए एन का जो फार्मूला होता है A plus N minus one into में डी, ये होता है एन का फार्मूला। तो ए एन की वैल्यू हमें क्या दे रखी है, ए एन दे रखा है हमें 50, तो ए और ए क्या दे रखा है 5, डी क्या दे रखा है तो 3। अब जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो 50 प्लस 5 थ्री एन माइनस 3, यानी कि 50 is equals to में थ्री एन प्लस टू। तो जब साइड चेंज करेंगे तो 50 minus two is equals to में थ्री एन, ये आ गया आपका 48 is equals to में three N, forty eight by three आ गया एन, तो एन इक्वल्स टू आ गया आपका एन आ गया 16। तो हमें एन की वैल्यू मिल गई, एन क्या आ गया 16 आ गया। अब हमने कैसे ही अप्लाई किया, तो हमें ए एन पता था कि 50 है, तो हम जानते हैं कि ए एन का फार्मूला क्या होता है, A plus N minus one into में डी। तो इसलिए मैंने इसको अप्लाई करके क्या किया, सबसे पहले आपका हमने फाइंड कर लिया वो क्या बोलते हैं कि हमने एन की वैल्यू पता कर ली कि एन कितना आ गया, एन अपने पास आ गया 16। एन जब हमने 16 मिल गया तो अब हमें फाइंड करना है क्या, एस एन। तो एस एन फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि एस एन फाइंड करने के लिए हम लोग अप्लाई कर देंगे अब एस एन वाला फार्मूला। तो मैंने आपको एस एन के दो फार्मूले बताए थे, कौन कौन से। पहला मैंने फार्मूला आपके साथ डिस्कस किया था कि एस एन इक्वल टू होता है N by two, two A plus N minus one into में डी, एक तो ये होता है एस एन का। और दूसरा फार्मूला एस एन का होता है कि एस एन इक्वल टू होता है N upon two first term plus last term. तो यहाँ पे हमें दोनों ही पता है, फर्स्ट टर्म भी पता है कि फर्स्ट टर्म में 5 दे रखा है और लास्ट टर्म यानी कि एन 16 हमें पता है कि 50 है। तो इस वाले फार्मूले को अप्लाई करके हम लोग आसानी से सम फाइंड कर सकते हैं। अब चाहें तो इससे भी फाइंड कर सकते हैं, एन सिक्सटीन है, ए टू है, सॉरी ए फाइव है और डी थ्री है। तो यहाँ एस सिक्सटीन हमें फाइंड करना है तो sixteen upon two, first term five है और लास्ट टर्म 50 है, ये आपका हो गया एट, एट इंटू में फिफ्टी फाइव, जो कि आएगा आपका 440। तो ये था क्वेश्चन नंबर 1 3 के पार्ट 1 का सॉल्यूशन। Then next है क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट 2। नेक्स्ट क्या है तो क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट 2। हम लोग अपना आंसर चेक कर लेंगे कि 9.3 का जो हमारा 3 का पार्ट 1 है क्या उसका आंसर सही आ रहा है। ठीक है, देखिए इसका आंसर सही है। ठीक है, देन 3 का पार्ट 2।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट टू को अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट टू में हमसे पूछा जा रहा है कि ए हमें सेवन दिया है, ए हमें सेवन दिया है, थर्टीन टर्म हमें दे रखा है थर्टी फाइव और डी हमें फाइंड करना है और एस थर्टीन हमें पता करना है, डी भी फाइंड करना है और हमें एस थर्टीन भी पता करना है। ठीक है, तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व कर पाएंगे कि हम लोग क्या करें। सबसे पहले तो हम लोग क्या फाइंड कर लें कि हम पहले तो हमें जो दे रखा है कि ए हमें गिवन है क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट सेकंड में सेवन, ए थर्टीन हमें गिवन है थर्टी फाइव, ठीक है, और हमें फाइंड करना है पहले डी और देन फाइंड करना है एस थर्टीन के वैल्यू। तो इसको हम कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं कि हम लोग सिंपली इसमें पहले तो जो ए थर्टीन का फार्मूला होता है, ए थर्टीन यानी क्या हो गया, तो ए थर्टीन को हम लिख सकते हैं ए प्लस में थर्टीन माइनस वन इंटू में डी, जो कि हमें दे रखा है थर्टी फाइव। अब हमें ए कितना दिया है, फर्स्ट टर्म सेवन दिया है, तो सेवन प्लस में थर्टीन में से वन माइनस करेंगे twelve D is equals to में थर्टी फाइव। ठीक है, तो ये आ गया twelve D is equals to क्या आ गया थर्टी फाइव माइनस सेवन, यानी कि ट्वेल्व डी आ गया आपका कितना ट्वेंटी एट, डी आ गया twenty eight by twelve, D आ गया हम लोग का फोर सेवन जा एंड फोर थ्री जा सेवन अपॉन थ्री। तो हमें कॉमन डिफरेंस मिल गया कितने का है, सेवन बाई थ्री का है। इसको हम लोग पहले अपना आंसर चेक मैच कर लें कि कॉमन डिफरेंस क्या हमें सही मिला है। तो देखिए कॉमन डिफरेंस अपना सेवन अपॉन थ्री आ गया है। ठीक है, देन अब हमें फाइंड करना है एस थर्टीन। तो एस थर्टीन फाइंड करने के लिए मैंने आपको अभी फार्मूला डिस्कस किया है कि जब भी हमें फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म पता होता है, जब भी हमें फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म पता होता है तो एस एन का हम ये फार्मूला यूज कर सकते हैं कि एस एन इक्वल्स टू होता है N upon two A plus L, N upon two A plus L, यानी कि एस थर्टीन को हम निकाल सकते हैं thirteen upon two, first term seven है और लास्ट टर्म यानी कि थर्टीन टर्म क्या है थर्टी फाइव है, तो ये हो जाएगा thirteen by two, seven plus thirty five forty two और टू से ट्वेंटी वन टाइम्स में, यानी कि थर्टीन इंटू ट्वेंटी वन, जो कि इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो twenty one into thirteen, twenty one into thirteen अगर किया जाए तो क्या आएगा थर्टीन थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, वन वन जा वन, वन टू जा टू, थ्री सेवन थ्री, यानी टू सेवेंटी थ्री। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट सेकंड का सॉल्यूशन। देन जो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट थर्ड में, थ्री का जो पार्ट थर्ड हमें दिया है, देखिए थ्री के पार्ट थर्ड में हमें गिवन है कि अपने पास हमें दे रखा है थ्री के पार्ट थर्ड में कि डी फाइव है, एस नाइन सेवेंटी फाइव है, ए हमें फाइंड करना है और ए नाइन फाइंड करना है। ठीक है, यानी हमें यहाँ पे डी दिया है और सम गिवन है, हमें पता करना है कि फर्स्ट टर्म क्या होगा एंड जो उसका कॉमन फर्स्ट टर्म क्या होगा और उसका नाइन्थ टर्म क्या होगा। ठीक है, तो अपने पास एस नाइन गिवन है, कितना एस नाइन गिवन है सेवेंटी फाइव, और हमें कॉमन डिफरेंस दिया गया कितना फाइव।
तो एस नाइन का मतलब क्या है कि एन की वैल्यू नाइन है, एन की वैल्यू क्या है, नाइन है। और फर्स्ट टर्म क्या लेट करते हैं, फर्स्ट टर्म हमें ए पता है कि हमें ए फाइंड करना है और ए नाइन पता करना है, हमें ये फाइंड करना है ए और ए नाइन, ठीक है। तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं कि अपने पास जो एस एन का फार्मूला होता है, तो एस नाइन का अगर हम फार्मूला नोट करें तो एस नाइन हमें गिवन है सेवेंटी फाइव, तो इसको हम लिख पाएंगे nine upon two, two A मतलब first term nine minus one into common difference is equal to seventy five. तो nine upon two, two A, nine में से अगर वन को माइनस करते हैं तो एट, और कॉमन डिफरेंस क्या दे रखा है फाइव इंटू में फाइव is equal to में सेवेंटी फाइव, ठीक है। यानी क्या हो जाएगा, तो जब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये nine by two, two A plus forty is equal to में सेवेंटी फाइव, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें तो two A plus forty into में नाइन इज इक्वल टू में सेवेंटी फाइव इंटू में टू, ठीक है। यानी कि आ जाएगा आपका एटीन ए प्लस में three hundred sixty equals to hundred fifty, यानी कि eighteen A is equals to क्या होगा one hundred fifty minus three hundred sixty, ठीक है। यानी कि और इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो eighteen A is equals to में हो जाएगा माइनस टू हंड्रेड टेन, यानी ए की वैल्यू क्या आएगी तो minus two hundred ten upon eighteen. जब इसको हम थ्री से सिंप्लीफाई करेंगे तो ए आ जाएगा माइनस सेवेंटी अपॉन में थ्री सिक्स ज़ार, ठीक है। थ्री के टेबल में सेवेंटी टाइम्स में और थ्री के टेबल में सिक्स टाइम्स में। अगेन सिंप्लीफाई करें तो minus thirty five by three, तो ए आ गया हमारा minus thirty five thirty five upon three, ए क्या आ गया, यानी फर्स्ट टर्म में मिल गया minus thirty five upon three, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म में पता चल गया और हमें कॉमन डिफरेंस भी पता है कि कॉमन डिफरेंस क्या है, फाइव है। हमसे पूछा गया है find ninth term A nine. देखिए ए एन टर्म निकालने का जो अपने पास फार्मूला होता है ए एन निकालने का, A plus N minus one into में डी। ये कोई भी किसी भी ap का हमें अगर एन टर्म पता करना है, एनथ मतलब कोई भी टर्म हमें अगर पता करना है तो उसके लिए फार्मूला है A N is equals to में A plus N minus one into में डी। तो यहाँ पे हम क्या अप्लाई कर सकते हैं कि हमें ए एन फाइंड करना था तो ए नाइन पता करना है, यानी कि first term plus nine minus one into में कॉमन डिफरेंस फाइव। तो ए नाइन फर्स्ट टर्म क्या आया था minus thirty five point three, क्या आया था minus thirty five by three, तो minus thirty five upon three plus में एट इंटू फाइव, यानी कि minus thirty five by three plus में फोर्टी। जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो minus thirty five by three, three हमारा एलसीएम हो जाएगा, थ्री के टेबल में वन ट्वेंटी टाइम्स में, यानी अगर माइनस किया जाए तो minus sorry eighty five upon three, ये हमारा आ गया ए नाइन टर्म्स। वन ट्वेंटी में से अगर हम थर्टी फाइव को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, एटी फाइव आएगा, एटी फाइव अपॉन में थ्री, ये हमारा हो गया ए नाइन टर्म्स। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट थ्री का सॉल्यूशन, ठीक है। देन नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट फोर। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट करें, उसका दोबारा एक्सप्लेनेशन आप सभी को प्रोवाइड किया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो पार्ट फोर हमें दे रखा है, थ्री का पार्ट फोर हमें दे रखा है कि ए बराबर क्या दिया है, ए एट है, ए एन सिक्सटी टू है, एस एन दिया है two hundred ten. First term eight है, लास्ट टर्म जो दे रखा है ए एन टर्म दे रखा है सिक्सटी टू और एस एन दे रखा है टू हंड्रेड टेन। हमें फाइंड करना है एन एंड डी। तो देखिए हमने अभी एक फार्मूला पढ़ा है कि S N is equals to में होता है N upon two first term plus last term. अब हम क्यों इसको अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि आप हमें फर्स्ट टर्म पता है और लास्ट टर्म भी पता है, ठीक है। तो एस एन हमें क्या दे रखा है, एस एन दे रखा है टू हंड्रेड टेन, एन पता नहीं है, N upon two, first term क्या दे रखा है एट और लास्ट टर्म यानी कि ए एन दे रखा है हमें सिक्सटी टू, तो ये हो जाएगा two hundred ten is equals to में एन अपॉन टू, ये हो जाएगा सेवेंटी। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे two hundred ten into two upon में सेवेंटी एन आ गया, तो एन क्या आ गया सेवेंटी टेबल में थ्री टाइम्स में थ्री टू या सिक्स, एन आ गया सिक्स। यानी कि जो हमारे इस एपी में टोटल कितने टर्म्स थे, छः टर्म्स थे, ठीक है। हमें फाइंड करना है, एन तो हमें मिल गया, अब हमें फाइंड करना है कि आखिर डी क्या होगा, सॉरी हमसे डी पूछा गया, डी क्या होगा। तो एन सिक्स आने का मतलब क्या है कि हमें ए एन दे रखा है कितना, ए एन दे रखा है सिक्सटी टू, यानी कि एन की वैल्यू क्या है सिक्स है, तो ए सिक्स हमें हमारे पास कितना है सिक्सटी टू है, ए सिक्स कितना है तो सिक्सटी टू है, तो ए सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस में सिक्स माइनस वन इंटू में कॉमन डिफरेंस इक्वल्स टू में सिक्सटी टू। तो ए ए कितना था, ए एट प्लस में five D is equals to में सिक्सटी टू, ठीक है। यानी कि डी फाइव डी बराबर क्या आएगा, तो sixty two minus eight, five D हो जाएगा आपका कितना फिफ्टी फोर, डी आ गया फिफ्टी फोर अपॉन में फाइव। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट फोर का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट, क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट फाइव। तो क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट फाइव में हमें दिया गया है कि given A equals to three, N equals to eight, S equals to one ninety two, हमें फाइंड करना है डी, हमें फाइंड करना है डी। तो सम ऑफ एट टर्म दिया है एस एट क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट फाइव में, एस दे रखा है वन नाइन्टी टू, ए दे रखा है थ्री, एन भी दे रखा है हमें एट, हमें फाइंड करना है डी। यानी कि सब कुछ आपको गिवन है, बस आपको पता करना है कि डी क्या होगा, कॉमन डिफरेंस क्या होगा। तो अपने पास एस एन फाइंड करने का जो फार्मूला होता है, एस एन इक्वल्स टू क्या होता है, N upon two, two A plus N minus one into में डी, ठीक है। तो एस एन हमें दे रखा है ऑलरेडी वन नाइन्टी टू, एन मतलब क्या है एट दे रखा है, eight upon two, two A मतलब क्या है थ्री, तो two into three, eight minus one into में डी, तो हो जाएगा one ninety two four, two three जा सिक्स प्लस सेवन डी। तो फोर से अगर इसको हम डिवाइड करते हैं तो one ninety two upon four, six plus seven D, तो फोर से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा फोर्टी एट इक्वल्स टू में सिक्स प्लस सेवन डी, यानी कि सेवन डी क्या हो जाएगा, तो फोर्टी एट माइनस सिक्स आ गया फोर्टी टू, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो forty two upon seven D आ गया सिक्स, डी आ गया सिक्स। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट फाइव का सॉल्यूशन। देन अब इसी वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के सॉल्यूशन को। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दो पार्ट यहाँ भी दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट वन है कि the first term of an AP is five and the last term is forty five and the sum is four hundred. तो find the number of terms and the common difference. देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका सेम इस क्वेश्चन का जैसा है क्वेश्चन नंबर थ्री के पार्ट फोर के जैसा। इसमें हमें फर्स्ट टर्म दिया था, लास्ट टर्म दिया था, एस एन दिया था और हमसे एन और कॉमन डिफरेंस पूछा गया था। यहाँ भी सेम क्या है कि फर्स्ट टर्म गिवन है, लास्ट टर्म भी गिवन है, हमसे सम और कॉमन डिफरेंस, सम भी गिवन है, हमसे पूछा गया है number of terms and common difference. And दोनों क्वेश्चन में बस इतना ही डिफरेंस है कि ये थोड़ा स्टेटमेंट में लिखा गया है और यहाँ पे आपको नोटेशन दिए गए थे। क्या दिए गए थे? नोटेशन। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री की फोर के पार्ट वन को भी हम लोग सॉल्व कर लेंगे। पहले तो आप लोग इसको खुद से ट्राई करें, अगर सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो देन आप सॉल्यूशन को चेक करें। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो पार्ट वन है इसमें पहले हमें दे रखा है फर्स्ट टर्म फाइव यानी कि ए फाइव दे रखा है, last term A N forty five दे रखा है, इसको ए एन कह लें या फिर एल कह लें, लास्ट टर्म कह लें। और हमें एस एन दे रखा है फोर हंड्रेड, एस एन भी दे रखा है कितना, फोर हंड्रेड। ठीक है, तो पहले तो हम लोग इस केस में कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे जब हमें फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म पता होता है कि S N is equals to होता है A N upon two first term plus में लास्ट टर्म। ठीक है, तो एस एन हमें दे रखा है four hundred, N by two, first term कितना दिया है फाइव और लास्ट टर्म दिया है फोर्टी फाइव। ठीक है, यानी कि फोर हंड्रेड इंटू में टू इज इक्वल्स टू में एन इंटू में फिफ्टी। ठीक है, तो ये हो गया आपका एट हंड्रेड अपॉन में फिफ्टी इज इक्वल्स टू में एन, तो एन की वैल्यू आ गई, एन आ गया सिक्सटीन, एन आ गया सिक्सटीन टर्म, यानी इस, इस गिवन एपी में टोटल सोलह टर्म्स हैं, एन क्या है सिक्सटीन है। अब उनसे पूछा गया है कॉमन डिफरेंस, यानी कि जो हमें लास्ट टर्म गिवन था अब इसको यूज़ करेंगे कि लास्ट टर्म फोर्टी फाइव दिया था, तो लास्ट टर्म फोर्टी फाइव होने का मतलब क्या है कि ए सिक्सटीन हमारा कितना है फोर्टी फाइव है, तो ए सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं ए प्लस में सिक्सटीन माइनस वन इंटू में common difference is equals to में फोर्टी फाइव। तो फर्स्ट टर्म क्या था फाइव था, तो फाइव प्लस में fifteen D is equals to में फोर्टी फाइव, यानी कि fifteen D is equals to क्या हो गया फोर्टी फाइव माइनस फाइव, तो डी कितना आ गया तो फोर्टी अपॉन में फिफ्टीन डी आ गया आपका फाइव टेबल में एट बार में, फाइव टेबल में थ्री बार में, यानी डी आ गया हमारा एट बाई थ्री, डी क्या आ गया एट अपॉन थ्री। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर के पार्ट वन का सॉल्यूशन, क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट वन। ठीक है, देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट सेकंड। ठीक है, तो मैंने आप मैंने इसीलिए कहा था कि अगर आप क्वेश्चन नंबर थ्री को सही से समझ के सॉल्व कर लेते हैं तो आपको बाकी किसी क्वेश्चंस में कोई भी प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, क्योंकि जो भी बाकी क्वेश्चंस हैं सभी के सभी थ्री से ही रिलेटेड हैं। ठीक है, तो फोर का पार्ट सेकंड हमें दिया है कि the sum of first fifteen term of an AP is is seven hundred fifty and its first term is fifteen, तो फाइंड इट्स ट्वेंटीथ टर्म। यानी हमें पहले क्वेश्चन को समझना है, क्वेश्चन दिया क्या है कि the sum of first fifteen term, यानी कि हमें हमें क्वेश्चन में दे रखा है एस फिफ्टीन, फाइव फोर के पार्ट टू में हमें क्या दे रखा है कि पहले हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि एस फिफ्टीन कितना है, सम ऑफ फिफ्टीन टर्म दे रखा है हमें seven hundred fifty, seven hundred fifty. Then हमसे बोला गया है कि एंड इट्स फर्स्ट टर्म, यानी कि ए ए दे रखा है फिफ्टीन, फर्स्ट टर्म में हमें दे रखा है फिफ्टीन। हमसे बोला गया कि find its twentieth term, find its twentieth term, यानी हमें ए ट्वेंटी पता करना है कि ए ट्वेंटी क्या होगा। तो ए ट्वेंटी पता करने के लिए हमें पहले तो एन भी पता है कि ट्वेंटी है, ए भी पता है, कॉमन डिफरेंस हमें नहीं पता है। तो कॉमन डिफरेंस फाइंड करने के लिए हम लोग पहले सम का फार्मूला अप्लाई करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे सम ऑफ फिफ्टीन टर्म्स पता है। तो एस फिफ्टीन का फार्मूला क्या होगा, fifteen by two, two A plus fifteen minus one into में कॉमन डिफरेंस। ठीक है, यानी कि यहाँ पे दे रखा है हमें seven hundred fifty, fifteen upon two, two into में फर्स्ट टर्म दे रखा है फिफ्टीन, फोर्टीन इंटू में कॉमन डिफरेंस। टू से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो fifteen hundred is equals to में फिफ्टीन, थर्टी प्लस में फोर्टीन डी, थर्टीन प्लस में फोर्टीन डी। अब हम क्या करेंगे, फिफ्टीन से इसको डिवाइड कर लें, तो पंद्रह सौ अपॉन में पंद्रह करेंगे, यह आएगा थर्टी प्लस फोर्टीन डी, यानी कि पंद्रह टेबल में सौ बार में हंड्रेड इक्वल्स टू आ गया thirty plus fourteen D, minus करें तो कितना आ गया सेवेंटी इक्वल्स टू आ गया फोर्टीन डी, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी सेवेंटी अपॉन फोर्टीन डी आ गया फाइव। कॉमन डिफरेंस कितना आ गया, तो कॉमन डिफरेंस हमें मिल गया पाँच का कॉमन डिफरेंस है। ठीक है, अब हमसे पूछा गया है कि इस एपी का बीसवां टर्म क्या होगा, ट्वेंटीथ टर्म क्या होगा। तो ए ट्वेंटी अगर हमें फाइंड करना है तो फार्मूला क्या है, ए प्लस में ट्वेंटी माइनस वन इंटू में डी। तो ए हमें क्या दे रखा है, ए था अपने पास फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस में ट्वेंटी में से वन माइनस करेंगे नाइनटीन इंटू में कॉमन डिफरेंस फाइव का है, यानी कि हो गया फिफ्टीन प्लस में नाइन्टी फाइव, जब इनको हम ऐड करेंगे तो वन हंड्रेड टेन ये हमारा हो गया आंसर। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर के पार्ट सेकेंड का सॉल्यूशन। देन आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन होगा, देन बाकी जो भी क्वेश्चन हैं इनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें दे रखा है कि the first and the last term of an AP is seventeen and three fifty, if the common difference is nine तो how many terms are there and what is their sum. तो हमें यहाँ पे दे रखा है कि फर्स्ट टर्म पता है, लास्ट टर्म भी पता है, तो हमें आप पहले पता करना है कि इस एपी का कॉमन डिफरेंस क्या होगा, और जब हमें कॉमन डिफरेंस पता चल जाए तो हमें ये बताना है कि इस एपी में जो जितने टर्म्स दिए गए हैं उनका सम क्या होगा। ठीक है, तो दो क्वेश्चन हमसे इस क्वेश्चन में पूछे गए हैं, पहले एन फाइंड करना है और देन सम फाइंड करना है।
देखिए तो इस टाइप के क्वेश्चन में सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि हमें सबसे पहले तो नोट करना है जो कुछ दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में हमें पहले दे रखा है कि जो इसका फर्स्ट टर्म है वो कितना है, सेवनटीन है। लास्ट टर्म यानी कि ए एन टर्म कितना है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी है, ठीक है। और कॉमन डिफरेंस जो कि डी हमें दे रखा है, कॉमन डिफरेंस क्या दे रखा है, नाइन, ठीक है। फाइव में कॉमन डिफरेंस हमें दे रखा है नाइन। अब हमें फाइंड करना है कि आखिर जो ap है इसमें कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं, ठीक है। तो हम अपने पास ए एन है तो ए एन का हम पहले फार्मूला लिख लें। ए एन का फार्मूला होता है कि A N is equals to में ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी, ठीक है। यानी कि ए दे रखा है, ए एन दे रखा है थ्री फिफ्टी, ए हमें पता है सेवनटीन प्लस में एन माइनस वन इंटू में कॉमन डिफरेंस नाइन। तो इसमें से सेवनटीन में से हम इसको माइनस करें तो three fifty minus seventeen is equals to में नाइन एन माइनस नाइन, ठीक है। तो जब माइनस करेंगे तो आएगा three hundred thirty three is equals to में नाइन एन माइनस नाइन। अब इसको अगर हम साइड चेंज करके इसमें ऐड कर लें तो three hundred thirty three plus nine is equals to में नाइन एन, ठीक है। तो ऐड करें कितना आ जाएगा, three hundred forty three is equals to में आ गया नाइन एन। जब हम एन फाइंड करने जाएंगे तो हमको नाइन से इसको डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो नाइन से जब इसको हम डिवाइड करते हैं थ्री फोर्टी थ्री को डिवाइड बाई नाइन, तो नाइन फोर जा ट्वेंटी एट, सॉरी नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, सॉरी यहाँ पे फोर्टी टू होगा ये, सॉरी, क्योंकि थ्री हंड्रेड थ्री प्लस नाइन करते हैं कितना आएगा three forty two, three forty two. तो ये आ गया आपका कितना सेवन और ये टू, ठीक है, यानी थ्री एट, यानी कि नाइन टेबल में थर्टी एट टाइम्स में। तो एन की वैल्यू क्या आ गई थर्टी एट, यानी टोटल इस ap में टोटल थर्टी एट टर्म्स हैं। अब हमसे पूछा गया कि find the sum of, find the sum, तो हमने पहले एन फाइंड कर लिया, देन हमसे पूछा है what is their sum, what is their sum. तो सम निकालने का फार्मूला अपने पास दो फार्मूले होते हैं। First term S N equals to होता है N upon two, first term plus last term, या तो हम इसको अप्लाई कर दें, या फिर जो अपने पास एक फार्मूला होता है कि S N equals to N upon two, two A plus N minus one into में डी, हम उसको अप्लाई करें, ठीक है। तो हम लोग इसी वाले फार्मूले को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ हमें दे रखा है N upon two A plus L, ठीक है। तो ये एस एन हमें क्या नहीं है थर्टी एट पता करना है, thirty eight upon two, nine plus में लास्ट टर्म दिया है थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, सॉरी नाइन नहीं सेवनटीन है, ये क्या है आपका सेवनटीन, तो ये हो गया नाइनटीन इंटू में इनको ऐड करेंगे तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन। अब इनका आपस में हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो आंसर आएगा वही क्या है हमारा रिक्वायर्ड सम है। जो आंसर आएगा इनका मल्टीप्लाई करने पे वही हम लोग का क्या है रिक्वायर्ड सम है, sum of S thirty eight terms, ठीक है, sum of thirty eight terms वही हमारा आंसर हो जाएगा।
तो इनको मल्टीप्लाई करके कितना आंसर आएगा, थ्री सिक्सटी सेवन इंटू में नाइनटीन कितना हो जाएगा, तो आप इनको मल्टीप्लाई करके चेक कर लेंगे, आपका जो आंसर आएगा वो आएगा सिक्स नाइन सेवन थ्री, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस दिए गए हैं तो हम लोग जल्दी जल्दी कवर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें दिया है कि one plus four plus seven plus ten plus में dash dash plus x equals to में टू एटी सेवन। ये हमें क्वेश्चन दिया, हमें करना है सॉल्व फॉर एक्स, हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। क्या फाइंड करनी है, तो एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें यही दिया गया है कि हमें एक्स का आंसर फाइंड करना है कि आखिर एक्स क्या होगा। तो देखिए जब भी आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएँ तो हमें थोड़ा देखना क्या है कि यहाँ पे हमें फर्स्ट टर्म क्या दिया है, तो ए दे रखा है हमें वन, कॉमन डिफरेंस कितने का हो जाएगा, तो अगर फोर में से हम वन को माइनस करते हैं तो डी अपने पास थ्री है, कॉमन डिफरेंस क्या है थ्री है। और एस एन दे रखा है two eighty seven, two eighty seven, तो एस एन का फार्मूला क्या होता है कि एस एन इक्वल्स टू में होता है एन अपॉन टू। पहले तो हम एन की वैल्यू पता करने के टोटल इस एपी में कितने टर्म्स हैं, जब हमें एन पता चल जाएगा तो जो एक्स है वो क्या है, वो एनथ टर्म है, हम एनथ टर्म की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, जो एनथ टर्म की वैल्यू आएगी वही क्या होगी, वैल्यू ऑफ एक्स। तो ऐसा ना कि n upon two two a यानी टू इंटू वन प्लस में एन माइनस वन इंटू में कॉमन डिफरेंस कितने का है थ्री। तो हमें दे रखा है two eighty seven is equals to में n upon two, two plus में थ्री एन माइनस थ्री, यानी जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो टू से मल्टीप्लाई करें, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट सिक्सटीन और वन सेवनटीन, टू टू ज़ा फोर और वन फाइव सेवेंटी फोर, ये हो गया n three n minus one, ठीक है। तो यानी इसको जब हम सिंप्लीफाई करते हैं तो बनेगा three n square minus n minus five seventy four is equals to में ज़ीरो। ये हमारा क्या है, एक रिक्वायर्ड ए पी है, क्या है, एक रिक्वायर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म हो गया। इसे हमें स्प्लिट करके क्या पता करना होगा, तो हमें एन की वैल्यू पता करनी होगी कि आखिर एन क्या होगा। जब इसको हम स्प्लिट करेंगे तो कैसे स्प्लिट करते हैं, पहले हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर लें, तो थ्री इंटू में फाइव सेवेंटी फोर, अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि थ्री इंटू में टू इंटू में टू एट्टी सेवन, यानी कि सिक्स इंटू में टू एट्टी सेवन हो जाएगा, ठीक है। जब इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फैक्टर आपका बन गया सिक्स इंटू में टू एट्टी सेवन, और एट्टी सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, टू एट्टी सेवन को लिख सकते हैं हम लोग सेवन इंटू में फोर्टी वन, तो ये आपका हो जाएगा फोर्टी टू इंटू में फोर्टी वन हमारा फैक्टर बन जाएगा। क्या बन जाएगा, फोर्टी टू इंटू में फोर्टी वन हमारा फैक्टर। कैसे स्प्लिट किया मैंने, तो by splitting the middle term, आप पहले इसका दोनों दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे, फिर ऐसे दो नंबर फाइंड करेंगे जिनका मल्टीप्लाई करने पे इतना आ जाए और इनको प्लस या माइनस करने पे वन आ जाए। तो इसका फैक्टर क्या हो गया कि three n square minus forty two n plus forty one n minus five seventy four is equals to में zero, five seventy four is equals to में ज़ीरो। तो यहाँ हम थ्री एन कॉमन लेंगे तो n minus fourteen plus forty one common लेंगे, n minus fourteen is equals to में ज़ीरो, यानी कि N minus fourteen is equals to में ज़ीरो या फिर three n plus fourteen is equals to में ज़ीरो, यानी कि एन माइनस फोर्टीन या तो ज़ीरो के बराबर हो जाए या फिर three n plus forty one zero के बराबर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ क्या हो गया, यहाँ पे एन इक्वल टू आ गया फोर्टीन, क्योंकि ये कभी एपी का टर्म नहीं होगा, क्योंकि अगर इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो एन इक्वल्स टू क्या मिलेगा, फोर्टी वन अपॉन थ्री, और जो कोई भी टर्म हो कभी हो फ्रैक्शन में नहीं होता है, कभी निगेटिव नहीं होता है। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या मिल गई, एन आ गया हमारा फोर्टीन, एन क्या आ गया, तो एन आ गया फोर्टीन। अब हमें फाइंड करना है कि ये जो टर्म है एक्स की वैल्यू क्या है, तो एक्स क्या है, एक्स इस ए पी का फोर्टीन्थ टर्म है, इस ए पी का चौदहवां टर्म है। तो जो ए फोर्टीन की वैल्यू होगी, A fourteen is equals to क्या होगा, एक्स होगा। तो हमें सिंपली क्या करना है कि फोर्टीन्थ टर्म पता करना है कि फोर्टीन्थ टर्म आखिर होगा क्या। तो ए प्लस में फोर्टीन माइनस वन इंटू में डी इज इक्वल्स टू में एक्स। तो ए क्या है हमारा, ए वन है, तो वन प्लस में फोर्टीन में से वन माइनस करेंगे थर्टीन इंटू में कॉमन डिफरेंस थ्री बराबर में एक्स, तो यानी one plus thirty nine is equals to में एक्स, यानी क्या हो गया, एक्स इक्वल्स टू आ गया फोर्टी। तो ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स का सॉल्यूशन। देन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे question number seven, eight, eight, nine and ten. Thank you.